नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा Dictation है दैनिक जागरण संपादकीय गांधी परिवार का संकट, नई दिल्ली, दिनांक 23 अगस्त 2020, गति 80 शब्द प्रति मिनट। Dictation स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। कांग्रेस कार्य समिति की बैठक के पहले नेतृत्व के सवाल पर खींचतान तेज होना यही बताता है कि पार्टी यह तय नहीं कर पा रही है कि उसे क्या करने की ज़रूरत है और उसकी पूर्ति कैसे होगी। एक ओर कांग्रेस के करीब दो दर्जन नेता पूर्णकालिक अध्यक्ष की ज़रूरत जता रहे हैं और दूसरी ओर अन्य नेता इस पर जोर दे रहे हैं कि अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी का विकल्प राहुल गांधी ही हो सकते हैं। विराम। खेमेबाजी के बीच यह प्रतीत भी कराई जा रही है कि सोनिया गांधी पार्टी को नया अध्यक्ष चुनने को कह रही है। विराम। इस पर यकीन करना इसलिए कठिन है क्योंकि कम से कम उन्हें तो इससे अवगत होना चाहिए था कि बतौर अंतरिम अध्यक्ष उनका एक साल का कार्यकाल पूरा हो चुका है। विराम। क्या यह बेहतर नहीं होता कि अंतरिम अध्यक्ष के रूप में अपना कार्यकाल पूरा होने के पहले ही वह नया अध्यक्ष चुनने की प्रक्रिया शुरू करती? यदि ऐसी कोई पहल नहीं हुई तो इसका मतलब यही निकलता है कि यथास्थिति बनाए रखने को बेहतर समझा जा रहा है या फिर उस समय की प्रतीक्षा की जा रही है जब कांग्रेसी नेता एक स्वर से यह कहने लगे कि राहुल गांधी को फिर से कांग्रेस की कमान सौंपी जाए। विराम। पैरा। क्या यह संभव है कि सोनिया गांधी चाहें और फिर भी पार्टी नया अध्यक्ष चुनने में दिलचस्पी न दिखाए?
आखिर इस नतीजे पर क्यों न पहुंचा जाए कि कांग्रेस का एक खेमा यथास्थिति बनाए रखने के पक्ष में है और दूसरा राहुल गांधी को फिर से अध्यक्ष पद पर बैठाने में। कांग्रेस का एक समूह राहुल को अध्यक्ष बनाने की मांग कर भी रहा है, लेकिन समस्या यह है कि सभी नेता इस मांग के प्रति उत्साह नहीं दिखा रहे हैं। विराम कोई नहीं जानता कि राहुल गांधी क्या चाहते हैं, लेकिन इसमें दो राय नहीं कि वह पार्टी को संचालित भी कर रहे हैं और बड़े फैसले भी ले रहे हैं। विराम कांग्रेस में नेतृत्व का सवाल चाहे जैसे हाल हो, लेकिन सच यही है कि होगा वही जो गांधी परिवार चाहेगा। विराम शायद इसी कारण प्रियंका गांधी की इस बात को खारिज करने में कोई देर नहीं की गई कि परिवार से बाहर का कोई अध्यक्ष बने। विराम भले ही कांग्रेस यह साबित करना चाहे कि वह पार्टी नेताओं की इच्छा के अनुरूप नेतृत्व का फैसला करने को तैयार है, लेकिन वास्तविकता यही है कि गांधी परिवार अपनी इच्छा पार्टी पर थोपने की राह तलाश रहा है। विराम कांग्रेस का मौजूदा संकट वस्तुतः गांधी परिवार का संकट है। विराम परिवार के असमंजस से उपजे इस संकट ने ही पार्टी को दो खेमों में बांट दिया है। पूर्ण विराम। आशा करते हैं आप सभी को Dictation पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।